हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब घर पर अच्छे से होंगे। I wholeheartedly welcome you to my Hindi class student. हम आपकी बुक अंकुश हिंदी पाठमाला भाग फोर पढ़ रहे हैं, क्लास फोर। हम आपका लेसन नंबर फिफ्टीन कंप्लीट कर चुके हैं। आपका एटी टू का सिलेबस कंप्लीट हो चुका है। आज हम लेसन नंबर सिक्सटीन पढ़ेंगे, ठीक है। लेसन नंबर सिक्सटीन है हमारे दोहे। कबीर दास जी, वृंद जी, इनके दोहे हैं। तो संस्कृत में हम दोहे, संस्कृत के जो दोहे हैं इनके मीनिंग जो है थोड़े डिफरेंट होते हैं, तो हम इसको पढ़ेंगे, ठीक है बच्चों। तो बच्चों पहला है गुरु गोविंद दो उखड़ी काको लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। इसमें कबीरदास जी कहते हैं मेरे सामने गुरु और ईश्वर, यानी कि गुरु और हमारे ईश्वर यानी कि भगवान दोनों खड़े हैं। मेरा मन दुविधा में, मैं परेशान हूं कि मैं पहले किसके पांव छूं, और वहां गुरु के चरण को पहले छूते। अब वो पहले तो दुविधा में थे कि मैं पहले किसके पैर छूं, लेकिन वो कहते हैं कि मैं अपने गुरु के पैर पहले छूंगा, और कहते हैं कि धन्य हूं मैं जो आपने मुझे ईश्वर तक जाने का रास्ता बताया। यानी कि गुरु ने ही हमें जो है भगवान तक जाने का रास्ता बताया कि भगवान को किस तरह भगवान को आ, मानना है, किस तरह भगवान की तरफ जाना है। हर एक बात उन्होंने भगवान के तरफ जाने की हमें गुरु ने सिखाई, इसलिए मैं पहले गुरु के पैर छूंगा। उसके बाद सेकंड है, बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजूर, पंथी को छाया नहीं फल लागे अति दूर। इसका मतलब क्या है बच्चों कि खजूर के पेड़ की तरह बड़ा होने का क्या फायदा, जो राह चलते मुसाफिर को छां ना दे सके और किसी को भूख लगे तो फल नहीं दे सके। इसका मतलब है कि इतना बड़ा होने का क्या फायदा जो बड़ा बड़प्पन किसी के काम ना आए, ठीक है। खजूर का पेड़ देखो कितना बड़ा है, इसके पत्ते देखो कितनी ऊंचाई पे, कोई अगर रास्ते में मुसाफिर यहाँ बैठेगा तो उसको छांव नहीं लगेगी। अगर किसी को भूख लगेगा तो वो यहाँ से फल तोड़ के नहीं क्या, क्योंकि वो बड़ी ऊंचाई पे है। अर्थात इसका मतलब ये है कि इतना बड़ा इंसान बन के अगर वो किसी की हेल्प ना करे, किसी के काम ना आए, तो इतना बड़ा होने का कोई फायदा नहीं, ठीक है। उसके बाद थर्ड, विद्या धन उद्यम बिना काहू जो पावे कौन, बिना डुलाए ना मिले जोयो पंखे की पोन। इसका मतलब है विद्या धन उद्यम बिना।
जो विद्या है हमारी, हम, हमें पढ़ने के लिए हमारी जो विद्या होती है, वो बिना मेहनत, उद्यम मीन्स मेहनत, बिना मेहनत के हमें मतलब हासिल नहीं होगा। अगर हम लोग मेहनत करेंगे तो हम जो है अपनी पढ़ाई में आगे जाएँगे, ठीक है, आगे निकलेंगे। जिस तरह आप फॉर एग्जाम्पल, जिस तरह बच्चों बिना डुलाए, अगर पंखे को हम बिना हिलाए अगर हमें हवा मिलती तो क्या फायदा। जब तक हम पंखे को हिलाएँगे नहीं तब तक हवा हमें नहीं मिलेगी। इसी तरह जब तक मेहनत नहीं करेंगे तो आप जो है आगे नहीं बढ़ पाएँगे, पढ़ाई में आगे नहीं। विद्या रूपी धन जो है आपको मेहनत से ही मिलेगा, बिना मेहनत के आपको ये सब कुछ नहीं मिलेगा। जिस तरह पंखे को बिना हिलाए हवा नहीं मिलती, इस तरह पढ़ाई में भी बिना मेहनत करे इंसान आगे नहीं बढ़ सकता, ठीक है। उसके बाद थर्ड हमारा देखिए, सॉरी फोर, ऐसी बानी बोलिए मन का आपा खोए, ओरन को शीतल करे आपू शीतल होए। इसका मतलब है कि ऐसी बानी, ऐसी मीठी बानी जो है, बानी मीन्स वाणी, लोगों के साथ बोलिए, अपने मन के अंदर जो आपा, आपा मीन्स घमंड जो है हमारे मन के अंदर, उसको एक तरफ रखिए, लोगों से प्यार से बात करिए तो लोग खुद ब खुद हमें याद करेंगे, भाई वो इंसान देखो कितना अच्छा था, हमसे कितने प्यार से, मतलब हमारी जितनी भी दुख तकलीफ है, अगर आप किसी इंसान को दुख है तो वो इंसान इतना दुखी है और आपने जाके उससे दो बोल मीठे बोल दिए तो वो इंसान जो है अपने दुख दर्द भूल के आपकी वो मीठी बातें सुनकर खुश हो जाएगा। तो इससे ज्यादा आपको मतलब आप इससे ज्यादा महानता क्या होगी, ठीक है। जो इंसान किसी इंसान को अपनी बातों से खुश करे, इससे बड़ा महानता, इससे बड़ा काम कुछ नहीं होगा। तो इसका मतलब यही है कि लोगों को जो है, लोगों के साथ जो है अच्छी तरीके से बात करना, लोगों के दुख को दूर करना, यानी उसके अंदर मतलब दुनिया, ये दुनिया जो है बच्चों, जैसे कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं मतलब एक दूसरे के दुश्मन होते हैं। अगर वो इंसान आपके लिए बुरा कह रहा हो तो आप भी उसके लिए बुरा कहे, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप जो है उसके लिए अच्छा बोलिए, ठीक है। खुद ब खुद वो इंसान आपकी अच्छाई देख के आपके आगे झुक जाएगा, कहेगा कि हाँ भाई ये मैं इसके लिए इतना बुरा कर रहा था और ये मेरे लिए इतना अच्छा कर रहा। तो इसका मतलब यही है कि लोग चाहे कितना भी लोगों के मन में आपके लिए कड़वाहट करवाहट हो, लेकिन आप उनके साथ अच्छे से रहेंगे, प्यार से बात करेंगे तो वो आपको जरूर समझेंगे। उसके बाद लास्ट, करत करत अभ्यास से जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर पड़त निशान। इसका मतलब है कि आप जितनी भी कोशिश करोगे, मतलब एक इंसान जो बिल्कुल पढ़ाई में वीक हो, ठीक है, बिल्कुल वीक हो, वो जो है पढ़ने में उसका बिल्कुल मन नहीं, अगर वो मेहनत करेगा, बार बार अभ्यास, बार बार प्रैक्टिस करेगा तो वो मूर्ख इंसान भी क्या है, होशियार बन जाएगा। जड़मती मीन्स मूर्ख, सुजान मने होशियार। वो बुद्धिहीन, बेवकूफ़ इंसान, मूर्ख इंसान भी एक होशियार इंसान बन सकता है, अगर वो मेहनत करेगा। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे कि बताया गया रसरी रसरी मीन्स रस्सी। जिस तरह कुआँ होता है, कुएँ से हम लोग पानी निकालते हैं रस्सी से तो वो रस, कुआँ जो है वो हार्ड होता है ना, सिल, पत्थर पर निशान, यानी कि बार बार हमने उस कुएँ से पानी निकालने से वो सॉफ्ट रस्सी जो, रस्सी का निशान जो है उस पत्थर पे पड़ गया। देखो, उस पत्थर पे जिस तरह निशान पड़ गया, बार बार कोशिश करने से पड़ा ना, अगर आप लोग बार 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 कोशिश करोगे तो आप भी जो है आगे बढ़ोगे और तरक्की के रास्ते पे पहुंचोगे। इसका मतलब यही है, ठीक है बच्चों। उसके बाद यहाँ पे मौखिक प्रश्न है, क, गोविंद अर्थात ईश्वर के बारे में किसने जानकारी दी? किसने दी हमें? हमें हमारे गुरु ने हमें जानकारी दी। उसके बाद खा, किस तरह के पेड़ होने का कोई लाभ नहीं? खजूर के पेड़ की तरह बड़ा होने का कोई लाभ नहीं है। उसके बाद ग, जो मीठा वाणी बोलता है उसे क्या लाभ? जो मीठा वाणी बोलता है उसके आगे जो है मतलब कठोर से कठोर इंसान भी जो है झुक जाता है उसकी अच्छाई देखकर। के बाद घ, पत्थर पर निशान कब पड़ते? पत्थर पर जब हम बार बार उस कुएँ से पानी को निकालते हैं, बार बार कोशिश करने से जो है उस रस्सी पर निशान पड़ते हैं। ठीक है बच्चों, यहीं तक रखेंगे, इंशाअल्लाह कल हम इसके शब्दार्थ आपको करवाएँगे। अल्लाह हाफिज, थैंक यू.